और यहां पर देखो यह कितना हो गया यहां पर क्या किया था यह 3 by 3 के कितने बनेंगे 6 by 6, 6 cross 6 मतलब 6 square 36 बनेंगे in the same way 4 cross 4 के कितने बनेंगे देखो तो यह हो जाएंगे आप ध्यान से देखोगे तो यह 5 cross 5 हो जाएगा that is 5 square in the same way 3 यह 5 cross 5 के कितने बनेंगे यह होंगे 4 cross 4 मतलब 4 square ऐसे 6 cross 6 के कितने बनेंगे 6 by 6 के बनेंगे 3 cross 3 मतलब 3 square 7 cross 7 के कितने बनेंगे तो यह 2 cross 2 मतलब 4 बनेगा 2 square और 8 cross 8 का जो इस size का जो square बनेगा वह होगा 1 cross 1 मतलब 1 होगा तो आप देख सकते हो 8 by 8 का तो यह 1 ही square है ना यह 8 by 8 का हो गया देखो यह 1 ही square है कितना समझ आ गया तो total squares कितने हो गई यह हो गई है तोटल नंबर सब्सक्वाइस इस काई स्कार्स इस इन टू इन प्लस वन इंट सॉन प्लस वन इन्प्लस वन बाई 6 यह 1 से लेके n तक के स्कॉइस का सम का फर्मूला था अब यहां पर n की जगह कितना रख देना 8 तो रख दो इसमें 8 इंटू 8 प्लस 1 9 इंटू 2 8 2 इंटू 8 प्लस 1 17 वाइ 6 पुरा है ठीक है अब यहां पर यह कितना जाएगा इसको मल्टिप्लाई करोगो तो यह 2 0 4 आएगा इसको सॉल करने पर 2 0 4 किसी से आया था बच्चा क्या शार्व बच्चा बताओ गौरव अवनी मिला था क्या यह मिला था यह नमर वेगो नेस्ट कॉस्शन लिगा क्यों कॉस्शन है। फांडी नमबर अव् find the number of number of six digit number digit numbers number find the numbers of numbers of six digit number whose sum sum of digit digit is even answer this question six digit का जो सबसे छोटा नमबर होगा वो कौन सा होगा सबसे छोटा जो six digit का नमबर है वो है one zero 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 यही आएगा न सिक्स डिजिट का सबसे छोटा नमबर अच्छा इसके digits का सम कितना है क्या और है ऐसी इसके और आगे बढ़ते है one zero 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 one अब सम कितना हो गया देखो इविन हो गया फिर आगे बढ़ते one zero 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 two तो अब कितना हो गया यह एविन हो सरी ओड़ हो गया सम यह और आ गया यहां पर three हो जाएगा तो फिर से यह क्या हो जाएगा इविन आ जाएगा तो ऐसे चलता रहेगा तो आप देख सकते हो कि यह क्या हो रट पहला और है दूसरा इविन फिर तीसरा और फिर चौथा इविन इससे चलता रहेगा अच्छा सबसे लास्ट में जो नंबर होगा क्या वो यही होगा six digit का सबसे बड़ा नंबर यह है और इसका सम देखो क्या यह इविन है तो आप क्या सोच सकते हो कि और से स्टार्ट हुआ था नंबर और इविन पर जाके खतम हो गया डिजिट्स का सम ऑड से start हुआ था और डिजिट्स का सम इविन पर खतम हो गया तो कहने का मतलब है कि यहां से लेके यहां तक जितने भी numbers हैं उन में आधे odd sum वाले होंगे और आधे even sum वाले होंगे कि यहां से यहां तक नंबर कितने हैं तो टोटल नंबर कितने हैं तो टोटल सिक्स डिजिट नंबर कितने हो जाएगे बताँ सबस्क्राइब यहां सबस्क्राइब करें और इसमें क्या करें जिए और रियलिस्टिक बना देता हैं यह 1 से स्टार्ट हो रहा था मैं लेट से यहां से 4 से स्टार्ट कर रहा हूँ 4, 5, 6, 7, 8 लेट से यह कितनी नंबर है? 5 नंबर है तो आप क्या कहोगे? कि यह 8-4, प्लस 1 होगा तो मतलब यह देखो 4 यह प्लस 1 तो यह 5 हो गया ऐसा यह प्लस 1 क्यों एड कर रहा है? वो इसलिए क्योंकि यह 1 और एंड दोनों ही इंक्लूड किये हैं, इंक्लूसिव है इसलिए यह 1 एड करना पड़ रहा है तो इन दे सेम बेग यदि हम बात करें कि 1000 से लेके यहां से लेके यहां तक कितने नमबर्स होंगे 6 डिजिट के तो हम क्या लेख सकते हैं? 9999999-1000 इतना और प्लस वन वन हो जाएगा तो इसको अदि आप ध्यान से देखो तो यह मिलेगा यह वन एड कर देते हैं इसमें तो कितना जाएगा वन एड कर देते हैं पहले इसमें तो भी लेगा वन जीरो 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 हो जाएगा इसको सब्टेट करें तो मिलेगा कितना ये 5-0 बचे ही रहेंगे 1, 2, 3, 4, 5-0 और ये 9 हाजाएगा इस तरह से तो ये 9 into 10 to power 5 होगे ठीक है तो ये इस तरह से यदि आप numbering की counting करते हो इसका दूसर तरीका है आप दूसर तरीके से भी ये number count कर सकते थे कि यहां से लेके यहां तक कितनी numbers होगे यह अदि count करना है तो दूसर तरीका है कि ये 6 डिजिट, 6 back-end places बढ़ा सकते हैं 6 back-end places है तो और यहां पर कितनी choices है देख़ो इस place पर ये यहां पर choices है 9, 0 को छोड़के बाकी सब आ सकता है और यहां पर choices है 10, ऐसी इस पर 10 choices है इसी 10 इस पर choices है कोई भी 10 में से कोई एक digit आ जाए ऐसी 10 choices इसमें है ऐसी 10 choices digit की इसमें है तो 6 digits के total नमर कितने बनेंगे 9 into 10 to power 5 इतने बनेंगे ठीक है और जो की हमने counting से इस तरह से निकाली है समझा है अभी आंसर क्या हो जाएगा इस question का answer क्या होगा number of 6 digit number वो sum of digit is even तो answer जो आएगा क्या वो answer 9 into 10 to power 5 by 2 आएगा क्योंकि इसमें आधे odd है और आधे even है तो यह answer आजाएगा कोई doubt इसमें sharp बच्चा बताओ अब नहीं नहीं सर समझा है ना question समझे पुरा clear हुए चलो next question है यह थोड़ा दिक्कत कर सकता है बट मेरा मन है कि यह question तुम्हें जरूर कराए जाए so question लिखो number of number of number of non-negative integers non-negative integers integer कола कहा तिजर लस थर लग द द द व कंद द द द द द еть द अपवाफै पवै स वाफ द फ मन द द द आॉ इन containing the digit one at least once question समाजा है number of non-negative integers less than 10 to power 5 containing the digit 1 at least once. चलो बताते हैं कि कैसे करेंगे इसको है ना? number of non-negative integer less than 10 to power 5, 10 to power 5 से छोटे क्या वो 5 digit की number होंगे? 10 to power 5 जो है 6 digit का number है. number of non-negative integer less than 10 to power 5 containing the digit 1 at least once. तो एक काम करते हैं कि सबसे पहले तिये देखो कि 5 digit के total numbers कितने होंगे? टोटल नंबर्स और फाइव डिजेट नंबर्स नंबर्स इस इकोल टू, देखो मैं इसको ऐसे लेकर हो, यहां पर है, 10 choices into 10 choices into 10 choices, 10 into 10, क्योंकि 10 digits है, 0, 1, 2, 3, up to 9, जो string होगी वो digits की, वो 0, 1, 2, 3, up to 9, यह digit प्रियोग कर सकते हैं, there are 10 digits, ठीक है, तो यह कितना हो जाएगा, 10 to power 5, अब इसमें आप सोच रहे होगे कि सर इसमें यह भी include हो गया, देखो यह 0, 0, 0, 0, 0, यह number भी include हो गया, included in the counting, ठीक है, तो मैंने नमबर होगा है, इसमें जो सबसे बड़ा number count हुआ है, वो सबसे बड़ा number count हुआ है, 9, 9, 9, 9, 9, यह होगा है, तो वो इस से छोटा ही है, कि इतनी बास समझ आई, कि यह जो हमने 10 to power 5 कर दिया, इस की counting कहा से start हुई, यहां से, और end कहा हो रही है, इस number पर, इस number पर end हो रही तो इसमें हर तरह के डिजिट प्रियोग हुए हैं इसमें किसी भी डिजिट पर restriction नहीं है लेकिन यह कह रहे कि number of non-negative integer less than which contain the digit one at least one ऐसे कितने numbers हैं जिन में one कम से कम एक बार देखे तो मैं एक काम करता हूं इसमें एसी केस बना देता हूं जिसमें वन आये ही ना वन हटा देते हैं तो यहां पर फिर से हम 5 डिजिट के नंबर बनाते हैं टोटल नंबर्स और फाइव डिजिट्स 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 नंबर्स डूट कणें जिसमें जिसमें वन आयी ना तो अब वन को छोड़के वागी सारे डिजिट तो आ ना रहो गया 925 एन ऑंक्लूद है 0000 इस इनक्लूड है इसमें आया में इसको छोड की बाकि सारे डिजिह है तो यहां पर ये नंबर इंक्लूड 10 0000 ये इंची वारे इंक्लूड एंच्ण काउंटग के खांधन में 쿠 toast काॉंट हुआ है वो खोड यह सब्सक्री बढ़न नहीं नहीं ऑइसा तो ऐसे जिन में यह वी और इतने है इनिक्लूदेट इस में है तो जह तो रिक्वाइड आंसर एंसर तू डिस कॉश्चन जो आएगा वह कितना हो जाएगा क्या प्रफाइव माइनस नाइट पार फाइव गए देखो द्यांसर ऐसे जिटने भी नमबर थे वह यह थे और फाइव डिजिट के नमबर जिनमें वन आई ना रहा हो वह इतने हैं तो किसी ऐसे नमबर जिनमें वन कहीं नहीं आ रहा है वो इतने हैं इस मैंसी यह सब्टेट कर देंगे तो वो नमबर आ जाएंगे जिनमें वन कम से कम एक बाद देख रहा हुआ कि इतनी बास समझ है इस दिस के लिए कोई डाउट इसमें यह कहा जा रहा है कि नॉन नेकेटव इंटीजर है तो इसमें जीरो जी ये वाला नंबर अकॉंट हुआ था तो इसे में भी यह नंबर आतो हो रहा है तो ईसमेंसे चैन्ग यह हाठी यह भी शियोटी हो गया आई होब कि यह समझ आया होगा चलो नेक्स कॉस्टिन लेखो राइड डां लेखो नमबर ऑफ टाइम्स चलो इससे पहले एक छोटा सा कॉस्टिन कर लाता है इसी का छोटा वर्जन नमबर ऑफ टाइम्स लाइम्स टाइम्स टीछ्ट बाइम्स टीछ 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 एक्योटा होग कर फटास्टिन कर टीछ कर टीछ एक होगा टीछ टीछ then we write counting from from 1 to 100 एक छोटा सा क्वेशन पर लिए बताव आंसर बताव कितना अगा आंसर आए बताव 21 ना बिल्कुँ सही आंसर है यही आएगा आंसर तु दिस क्वेश्चन इस 21 लेकिन यहां तो आपने ऐसे काउंट करके बताया होगा कि जैसे एक वन में एक आ गया एन में एक आ गया फिर एलेवन में दू आ गया फिर यहां पर नहीं सर ऐसे नहीं किया इसे कहां तक नाइंटीन हो गया फिर ट्वंटीवन में आ गया थर्टीवन में एक आ गया फिर्टीवन फिप्टीवन सिस्टीवन सेवेंटीवन एटीवन में एक आ गया नाइंटीवन में एक आ गया और हंड्रेड भी तो है यहां से यहां तक तो इस तरह से आप काउंट करोगे तो यह मिलेगा वान टू थ्री फोर फाइज सिक्स अच्छा ऐसे कर लेता है नहीं बारह से उन्नेस तक आठ हो जाएंगे आठ हो गया आठ नौ तस ग्यारा बारह तेरह चौदर पंदरह सोलह सतरह ठारह उन्नेस भी से किस हां हां सर बताओ कैसे किया अंगर किया तक फ्रव सर विज्वे अपने पेंड़े मेथड बताई थी उससे लख से इन रेस्ट व्टू माइन रेस्टो टू और फिर हंड़र्ड काया क्या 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 है । प्लस टू प्लस तू प्लस लब 11 के एक और एड होता है और 100 का भी आड होता है तो टूड़ेट के नमबर इतने हैं ऐसे डिजेट जिसमें ओके तो यदि मेरे पास ये होता तो क्या ये मेथड लग जाता यदि पांच ऐसे होते तो क्या ये मेथड लग पाता सोचके बताओ नहीं लगता ना इसलिए ये थोड़ा गड़ बड़ है ये मेथड गड़ बड़ तो देखो करेंगे क्या है इसमें एक अलग तरह का सिच्वेशन है मैं काम करता हूं टू डिजिट के जितने भी पॉसिबल नंबर है न वह बना देता हूं और उनमें जो डिजिट्स यूज करूंगा जीरो वन टू थ्री फोर अलग ध्यान रखना ये डिजिट्स का प्रियोग करूंगा तो जो सबसे छोटा नंबर होगा टू डिजिट का तो मैं लिखूंगा एसे जीरो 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 लिखूंगा यहां से अब आप कहोंगे सर्क सब्सक्रों कि आयेगा से स्टार्ट होती मैं कहां से स्टाट करता अवान सबसे छोटा नमबर कितने होंगे टोटने होंगे जिए कैश्वर ₫ numbers of two-digit number two-digit numbers कितने होंगे बता two-digit total number कितने होगे तो आप क्या कर और यह तो बहुत आसाना है इसर यह दो प्लेसे हैं यहाँ पे 10 चॉइस यहाँ पे 10 चॉइस हैं तो यह कितने हो जाएंगे 10 स्कार मतों 100 है जाएगा इसमें एक चीज ध्यान रहे वी इंक्लूडेश जीरो इसको हम टू डिजेट का ही मान रहे है पर्टिक्लर आप वैसे जीरो इंक्लूडेश इंक्लूडेश अब कहा होगे कि टू डिजेट का वैसा सिचुएशन है मतलब इस पर्टिक्लर इस सिचुएशन में हमने जीरो को हैजाड डिजेट और इसको भी टू डिजेट का मान लिया आप कहते हैं यह यह वन डिजेट का ही होता है वन तो लिखेंगे तो लेकिन हमने इसको टू डिजेट आप पर्टिक्लर इस सिचुएशन में जीरो हो जाएंगी हंड्रेट हो जाएंगी हंड्रेट रोल्स हैं अच्छा यहां से लेके यहां तक तो डिजेट डिजेट्ट यूज कितने हो गए टॉट्रेट्ट डिजेट्स यूज्ट कितने